नमूश्पर दोस्तो आज़की वीडियो में फिर से लिकराई को और मजीदा लिफ्टेंट कैरी स्थूरी दोस्तो मेरी वाइफ का नाम में पैलब और हमारी शादी को लगवाग 20-21 साल हो चुके हैं हमारे बच्चे पढ़ाई के लिए बार गए वे हैं तो हम दोनों घर पर अकेले रहते हैं हम दोनों सुबह के समय मौनिंग वोक करने के लिए साथ ही जाये करते थे एक दिन जब हम वोक पे गए वे थे तो हमने देखा कि एक यंग लड़की अपने बॉइफरेंड या हजबेंड को लिफ्ट एंड केरी करते वे काफी तेजी के साथ वहां से जा रही थी हम दोनों से हैरानी के साथ देखते रहे घराकर मैंने अपनी वाइप पायल से कहा आजकल की यंग लड़कियां कितनी स्ट्रोंग हैं देखा उसने कैसे अपने हजबेंड को लिफ्ट एंड केरी किया हुआ था इस पर पायल बोली मैं भी हमेशा से तुम्हें लिफ्ट एंड केरी करना चाहती थी पर कभी मेरी हमत नहीं हुई पर आज में चाहती हूँ मैं तुम्हें लिफ्ट एंड केरी करूँ मैंने कहा आरे पागल तो नहीं हो गई हो क्या कहीं कुछ हो गया या हड़ी वड़ी तूट गई तो इस उम्रों में काफी दिक्कत हो जाएगी वो बोली मैं इतनी भी बुड़ी नहीं हूँ रोज योगा करती हूँ तो मैं असानी से लिफ्ट एंड कैरी कर सकती हूँ और ऐसा कहते हुए उसने मुझे फ्रन्ट लिफ्ट एंड कैरी कर लिया वो काफी दिर तक मुझे ऐस तरह लिफ्ट एंड कैरी किये रही और ऐसा कन्ने में उसे कोई दिक्कत नहीं हो रही थी अब मेरा भी confidence लेवल बढ़ गया था फिर मेरे कहने पर उसने मुझे पिगी बैग लिफ्ट एंड कैरी किया काफी देर तक ऐसा कन्ने के बावजूद उसे कोई दिक्कत महसूस नहीं हुई तो अब हम दोनों का ही confidence बढ़ गया था और फिर उसने मुझे अलग-अलग तरह से लिफ्ट एंड कैरी करना स्टार्ट कर दिया हमने देखा कि उसे मुझे किसी भी तरह से लिफ्ट एंड कैरी करने में कोई दिक्कत नहीं हो रही है और वो काफी असानी के साथ हर तरह से मुझे लिफ्ट एंड कैरी कर रही है मैंने कहा सच में यार तुम तो इस उमर में भी काफी स्ट्रॉंग हो वो बोडी मुझे अब अफसूस हो रहा है कि मैंने 20 साल पहले से तुम्हे लिफ्ट एंड कैरी क्यों नहीं किया मैंने कहा मुझे भी पर अब तुम मुझे रोज लिफ्ट एंड केरी किया करो और उस दिन के बाद वो मुझे रोज लिफ्ट एंड केरी करने लगी दोस्तों ये लिफ्ट एंड केरी स्टोरी बस यही तक आप लोगों कोई कहानी कैसी लगी आप कॉमेंट करके हमें बताएं और लिफ्ट एंड कैरी से जुड़ी ऐसी और वीडियोस दिखने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले